shubman gill की कुर्बानी, जसप्रीत बुमराह को आराम, बांग्लादेश के खिलाफ भारत की T20 टीम का ऐलान। आधी रात में चमक उठी शतकवीर ईशान किशन की तकदीर। पहले ओवर से हावी होने का प्लान तैयार, suryakumaryadav के पंद्रह शेर बांग्लादेश पर करेंगे पलटवार। ऋषभ पंत भी टीम से बाहर, मास्टरमाइंड गंभीर ने चला बड़ा दांव। बांग्लादेश के कप्तान ने भारत की धरती पर कदम रखते ही TeamIndia को दे दी चेतावनी, सूर्या बोले मैदान में देखेंगे, अब होगी आर पार की जंग। इधर बांग्लादेश की टीम ने भारत की धरती पर कदम रखा, उधर gautom gambhir ने T20 सीरीज के लिए भारतीय टीम के पंद्रह खिलाड़ियों के नाम पर मोहर लगा दी। बांग्लादेश के कप्तान नजमुल हसन शंटो के साथ जैसे ही पूरी टीम चेन्नई पहुंची, शंटो ने सबसे पहले TeamIndia को चेतावनी दी। भारत और बांग्लादेश के बीच उन्नीस सितंबर को पहला टेस्ट मुकाबला खेला जाएगा। दो टेस्ट मैचों की सीरीज के बाद suryakumaryadav की कप्तानी में T20 सीरीज होगी। gautom gambhir ने भारत की T20 टीम के लिए पंद्रह खिलाड़ियों के नाम पर मोहर लगाई है। पहले आपको बांग्लादेश के खिलाफ भारत की T20 टीम कैसी होगी वो दिखाते हैं। इसके बाद नजमुल हसन शंटो का वो बयान सुनाएंगे जिसका जवाब खुद suryakumaryadav ने दिया है। रोहित और विराट के संन्यास के बाद suryakumaryadav TeamIndia के कप्तान बने थे। श्रीलंका के सामने सूर्या ने टीम को पहली जीत दिलाई थी। इसके बाद बांग्लादेश के खिलाफ suryakumaryadav की दूसरी अग्नि परीक्षा होगी, लेकिन इस बार TeamIndia के कई दिग्गज खिलाड़ी टीम से बाहर होंगे। bcci ने shubman gill, ऋषभ पंत और जसप्रीत बुमराह जैसे खिलाड़ियों को आराम देने का फैसला किया है। पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलने के बाद bcci कई खिलाड़ियों को आराम देगी ताकि ये सभी खिलाड़ी न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज में पूरी तरह से तरोताजा रहें और फिट रहें। और इसी दौरान ईशान किशन की किस्मत चमक उठेगी। ईशान किशन कई महीनों से इंटरनेशनल cricket से दूर हैं। bcci ने ईशान किशन का कॉन्ट्रैक्ट भी रद्द कर दिया था। पूरी दुनिया को लगा था ईशान किशन के करियर का अंत हो चुका है, लेकिन इसके बाद ईशान किशन ने घरेलू cricket में बुची बाबू टूर्नामेंट में शतक जड़ दिया और अभी तीन दिन पहले दलीप ट्रॉफी में दूसरा शतक लगाकर bcci को अपने फैसले से पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया। अब gautom gambhir और अजीत अगरकर ईशान किशन को T20 टीम में शामिल करने वाले हैं। कई खिलाड़ियों को T20 टीम से आराम देने के बाद भारत की पंद्रह सदस्य संभावित टीम में suryakumaryadav, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, शिवम दुबे, रियान पराग, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, रवि बिश्नोई, वाशिंगटन सुंदर, मुकेश कुमार, संजू सैमसन और खलील अहमद शामिल रहेंगे। ईशान किशन के साथ संजू सैमसन की भी TeamIndia में वापसी लगभग तय है। अगर ईशान किशन ने बांग्लादेश के खिलाफ तीन T20 मैचों की सीरीज में चमत्कार कर दिया तो पंत के साथ उनकी टीम में परमानेंट जगह बन जाएगी। इस वक्त TeamIndia के कोच gautom gambhir घातक टीम तैयार कर रहे हैं। इधर बांग्लादेश की टीम चेन्नई के चेपॉक स्टेडियम पहुंच चुकी है। पहले ही दिन बांग्लादेश के कप्तान नजमुल हसन शंटो ने कहा है, हमने पाकिस्तान को उनके घर में घुसकर हराया था, अब हम भारत को हराने के लिए आए हैं। हमारे सभी खिलाड़ी आत्मविश्वास के साथ भारतीय टीम को हराने के लिए तैयार हैं। हम पूरी रणनीति के साथ भारतीय टीम का सामना करेंगे। यानी कंगारुओं की तरह बांग्लादेशी कप्तान ने भी मैच से पहले माइंड गेम खेलना शुरू कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ suryakumaryadav ने बांग्लादेश को मुंहतोड़ जवाब दिया है। जब शंटो के बयान पर सूर्या से सवाल पूछा गया तब suryakumaryadav ने कहा, हम किसी को कमजोर नहीं समझते, आपकी ताकत और कमजोरी सभी का मैदान में पता चलता है। बांग्लादेश कितनी तैयारी करके आई है वो भी मैदान पर ही दिखाई देगा। खैर, TeamIndia में ईशान किशन की वापसी की खबर पर आपकी क्या राय है लिखकर बताइए और देख।